जय Shri Krishna friends, welcome to Rupa the kitchen. कैसे हैं आप? आज बना रहे हैं lauki kinkheer बनाएंगे। यहाँ पे जो है मैंने एक किलो दूध लिया है, ये घर का दूध है, जो गाय का दूध है, पहले से मैंने गर्म कर लिया है ताकि इस पर मलाई आ जाए। और आधा किलो ये लौकी है, एक किलो दूध आधा किलो लौकी। घी है, घी इसमें ज़्यादा नहीं चाहिए होता है अपन को, बस थोड़ा सा घी लेंगे। और जो है स्वाद के अनुसार ज़्यादा या कम है शक्कर लेंगे अपन, चौथाई कप। और ड्राई फ्रूट्स के ले लेंगे मनपसंद के। लौकी को छिल लिया है, छिलने और जो वाइट पाव होता है बीच वाला, बीज वाला वो हटा दिया है। और लौकी को जो है निचोया, इसका जो रस निकला है वो देखिए इतना सा ये पानी निकल गया है इसका निचोड़ने के बाद में। तो अब कढ़ाई ले लिए और कढ़ाई के अंदर डालेंगे यहाँ पे घी डालेंगे। आ, इसमें ज़्यादा घी नहीं लगता है, बस एक छोटा चम्मच घी। और बस जब घी गर्म हो जाएगा तो इसके अंदर डाल देंगे लौकी। बिना घी के भी जो है अपन इसको रोस्ट कर सकते हैं लौकी को, लेकिन थोड़ा सा फ्लेवर सा आ जाता है, इसलिए घी के अंदर इसको चलाएंगे। दो तीन मिनट तक अपन लौकी को इसमें घी में सेक लेंगे, चला लेंगे ताकि जो है सॉफ्ट हो जाए थोड़ी सी, इसलिए। ये देखिए दो तीन मिनट चलाने के बाद में इसका थोड़ा सा कलर सा भी चेंज हो गया, थोड़ी सी सॉफ्ट हो गई है, इसकी जो नमी निकल जाती है। और अब इसके अंदर करेंगे दूध ऐड। तो आधा किलो लौकी के अंदर ये मैं ये एक किलो दूध ले रही हूँ और दूध इसमें डाल देंगे और चलाएंगे। तो देखिएगा, और जो देखते हैं वॉच करते हैं कमेंट लिखते हैं उनको thank you. और जिन्होंने अनसब्सक्राइब कर लिया वापस सब्सक्राइब कर ले, नहीं करें, वीडियो कंटिन्यू आएंगे फ्रेंड्स। तो बस इसको लो फ्लेम कर दी है और आराम से धीरे धीरे इस पर पकती रहेगी। दो तीन दो तीन मिनट बाद में, हर तीन मिनट बाद में इसको इस तरह से अपन चलाते रहेंगे और बहुत ही जल्दी बन जाती है। लौकी की खा, खाने में भी टेस्टी लगती है, फलार में भी खा सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे शक्कर जो है ऐड की थी, क्लिप थोड़ी मिस हो गई है। और देखिए अपन को जितनी गाढ़ी रखनी है ना, थिक रखनी है ना, अपन उतना ज़्यादा इसको पकाते रहेंगे। और जितनी लिक्विड रखनी है तो मैंने इस तरह से रखा है। और बस ड्राई फ्रूट डाल के गार्निश कर लिया है। ये देखिए lauki kinkheer बनके तैयार है। तो आपको वीडियो कैसा लगा बताइएगा, अनुभव शेयर कीजिएगा, लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thanks for watching. जय श्री कृष्णा।